था प्रेंड्स वेल्कम टू मैं चानल आज से में आपको अनलैन फ्री क्लास शिका हूंगी जैसे कि जो बिगिनर्स रहते जिनको किस सिलाई नहीं आती या जिनको बाहर जाना नहीं होता तो आप घर बेटे ही अनलैन फ्री में कलास सीख सकते हैं तो इसके लिए मैं आपको मे जी चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नाहीच करना हो जैसे कि आपने ऐसे वीडियो मिस्किया गारा भी जीत्विडेयरो अगर प्रू आइपने वीडियो में चीज़ों घ्लाज्सिक नर्हेढमेजल मम्लड टरी तो और प्रूधे कम देंबShea देखे तुम्हेने हाँ पर यहां पर जो सामन लिये मैं उनके आपको जानकारी दियोंगी कि हमें सुरवत में क्या क्या छीजे लगती है तेदेदे देखे यहां पर यह कार्चीट पेपर है हमें कार्चीट पेपर चाहिए डायग्राम के लिए जब भी हम जो भी सेखते तो ह पहले डायग्राम बनाते हैं, जिसकी भी हमें cutting करनी है, डायगरम करके हम उस फैबरिक पे रखके हम फैबरिक को कट करते हैं, तो सबसे पहले हमें diagram के लिए काटशीट पेपर की जरुत पढ़ती है उसके बाद हमें एक नोटबुक लगती है जो हम सीखते हैं वो हमें नोटबुक में लिखना होता है तो जब हम नोटबुक में लिखते हैं जबी भी हमें जरुत पढ़ती हैं नोटबुक में साहां हम देख वापस चीख सकते तिसली रह生 서 इसली हमें नोटबुक की जरुफा होती है, एक पेन होसा का, चाहिए नोटबुक में लखनी के लिए नोटबुक में भी हम डायग्रम बना सकते हैं उसके लिए हमें एक पेंसिल चाहिए और एरेजर चाहिए तो जो भी हम छोटा छोटा डायग्रम बनाते हैं और उसके आगे उसका जो हमने डायग्रम बना है उसके बारे में एकस्प्लेम करके हम नोड़बुक में लिखते हैं उसके साथ सथ हमें स्केल चाहिए, तो दिखी हैं पर एक छोटी वाली स्केल है और एक बड़ी वाली, बड़ी वाली यह है कि यह शेप जब भी हम बड़े फैब्रिक पर जब भी हम लाइन देते या फिर सलवार की कटिंग हो या बड़े-बड़े साधी पेटिकोट हो या ड कार्ट सीद्ब पेपर वे हम जब डायक्रम बाराती है उसे कटिंग के लिए हमे एक कैच्ची चाहिएентов एक मेजरमेंट टेप चाहिए ना पलेनी के लिए हमेरमन टेप चाहिए स्ोई धागा चाहिए या कच्छा सिलाई लागाते ही उसके लिए हमें भी छॉक चाहिए, एक चॉक चाहिए जब भी हम कटिंग करते हैं ढाइग्राम निकालते तो उसके लिए हुण भी हमें चॉक चाहिए और हमें भी पर चूलने के लिए मैं एक फैब्रिक चाहिए इतनी हमें चीजों की जरूत परती हैी हमारी बेसिक चीजे यह हमें बरीगुलर चाहिए जब भी हमें काड्षीट चाहिए, ज़ी हमें काड्षी आधर बनाते जो श्कते उसके लिए हमें एक notebook चाहिए, एक pen चाहिए, और notebook में हमें diagram निकलने के लिए ये pencil चाहिए, ariser चाहिए, यहाँ पर हमें line देने के लिए Lebha, diagram निकलने के लिए हमें scale चाहिए, चोटी वाली, एक बड़ी वाली, नाप लेने के लिए हमें, measurement tape चाहिए, सुई धागा चाहिए एक चौक चाहिए कईची चाहिए और सिलने के लिए फैबरिक और साथ ही साथ इसके साथ हमें तो देखिए हमें यहाँ पर एक मशिन चाहिए सिलने के लिए सुर्वात में हम दो तिन बार हम पहले हाथ से सिलते हैं बाद में हम मशिन पे सिलते हैं जिसको मशिन चलाने आती है उनके लिए इजी होगा और जिसको नहीं आती है तो उसके लिए भी पहले मशिन चलाना सीखना होगा यह मशिन हमने इसके लिए मोकर funding लागा और इसे कैसा यूज़ करना चाहिए इसके जानकरी में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी इसके लिए आपको मेरा नेक्स्ट वीडियो देखना होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया था प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो